नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमें छत की शटरिंग कैसे करनी है, क्या-क्या स्टेप्स हैं, क्या-क्या हमें सावधानियां ध्यान में रखनी है। तो इस वीडियो में मैं पूरा आपको शटरिंग करके दिखाऊंगा एक छत का किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहला जो स्टेप है दोस्तों, आपको जहाँ जहाँ हमारे बीम हैं जिस साइज़ के हैं उस साइज़ के आपको बॉटम बना लेने। बॉटम यानी नीचे का हिस्सा, इस तरह से प्लाई से बॉटम आपको अच्छे से और मजबूत बनाने हैं, क्योंकि इस पर रोड़ी का लोड आएगा, सरिये का लोड आएगा, वाइब्रेटर चलाएंगे तो ये हिल सकता है। उसके बाद आपको एरिया सिलेक्ट कर लेना है, जो भी एरिया है उसका बॉटम आप उस एरिया के नीचे ला के रख लें और ऊपर आप इस तरह से कीलों में तार लगा के दीवार में या कॉलम में बांध लें जहाँ सरिया है, ताकि हम जो बॉटम इसका लगाएंगे उसको पकड़ सकें, उसको बांध सकें। तो ये पहला स्टेप है, आपको बॉटम लगाने हैं। जैसे यहाँ पे लग गया तो शटरिंग में सबसे पहले आपको सारे जितने भी बॉटम हैं दोस्तों वो लगाने हैं। उसके बाद आपको नीचे जैक तैयार कर लेने, जिस भी साइज़ के जैक लग रहे हैं उन जैकों को तैयार कर लेना है। जैक जो हम बॉटम लगाएंगे उसको रोकेगा, उसको नीचे नहीं गिरने देगा। तो जिस साइज़ पे जैसे हमारा जो लेंटल का जो लेवल आ रहा है उस लेवल तक हमें जैक खोल लेना है ताकि इस पर हमारा बॉटम रेस्ट कर जाए। उसके बाद जो बॉटम है उसको आपको उठाना है। दो मिस्त्री ऊपर रहेंगे दोनों साइड में, दो नीचे रहेंगे लोग जो जैक लगाएंगे। उस बॉटम को आपको इस तरह से एक मिस्त्री को थमा देना है, ये एक तरफ से पकड़ लेंगे और दूसरी तरफ से दोस्तों आप किसी जैक की मदद से या लकड़ की मदद से इसको उठाएंगे ताकि दूसरी तरफ खड़े मिस्त्री को भी ये हाथ लग जाए और वो इसको अपनी जगह पे सेट कर दे। तो इस तरह से हम लकड़ी की मदद से इसको उठाएंगे और जो दूसरी तरफ हमारा मिस्त्री बैठा है उसको हम इसको पकड़ा देंगे। तो ये जो बॉटम हमारा इस एरिए का है और ये हम इसको उठा के यहाँ पे ऐसे पहले टेम्परेरी लगा लेंगे। और जो हमने जैक लगाया था दोस्तों, ये देखिए, उसमें हमने ऊपर लकड़ लगा के रखते हैं ताकि हम बॉटम के अंदर से जब कील मारें तो वो जैक के साथ चिपक जाए। तो ऐसे हमने इसको उठा लिया, इसने जैक के ऊपर रख लिया है। अब इस जैक को अब मिस्त्री सेट कर लेगा। अगर उसको कहीं अप डाउन करवाना है तो नीचे हेल्पर को बोल के इसको जैक को टाइट या लूज करके इसको अप डाउन कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए जो तार हमने बांधे थे दोस्तों, ये तार हमारी दीवार में लगे हैं और ये जो नीचे जैक में लक्कड़ है उसमें हम ऐसे कील ठोक देंगे बॉटम में से ताकि ये नीचे पकड़ लेगा। अब नीचे का जैक हिलेगा नहीं अपनी जगह से। ऐसे हमने उधर भी देखिए लगा दिया है जैक। तो ऐसे कीलों में आपको कीलों की मदद से जैक में इसको ठोक देना है। और ये हमने दीवार में कील लगा रखी है ताकि इसको साइड से पकड़ लेगा पूरा बॉटम, क्योंकि अगर हम इसे जैकों पे छोड़ देंगे तो ये गिर जाएगा लेफ्ट या राइट में। तो उसको रोकने के लिए हमने ऐसे छः सात तारें की लड़ बना के इसको कील लगा के दीवार में, अगर कहीं आसपास सरिया है तो सरिये में भी आप बांध सकते हैं। इसको बांधना आपको अच्छे से, लूज नहीं छोड़ना दोस्तों, क्योंकि इस पर रोड़ी का लोड आएगा, वाइब्रेटर चलेगा तब भी इस पर प्रेशर पड़ेगा तो ये निकल ना जाए। यहाँ आप देख रहे हैं हमारा थोड़ा ऊपर हो गया साइज़, तो उसको लूज़ कर रहे हैं और ये हमारा देखिए बिल्कुल प्लेन आ गया है। इस तरह से आपको लेवल ज़रूर मैच कर लेना है, नहीं तो आपका बीम अप या डाउन जा सकता है। उसके बाद दोस्तों जो हमने दीवार में तार लगा के कील लगाई थी, तो जो राइट की तरफ लगाया उसको आपको लेफ़्ट की तरफ लेके जाना है और लेफ़्ट की तरफ जो लगाया उसको राइट की तरफ ला के ऐसे बॉटम पे कील को तिरछा करके लगाना है, क्योंकि अगर आप सीधी कील लगाएंगे दोस्तों तो वो इसमें खिंचाव नहीं करेगी। तो जैसे ही देखिए तिरछा करके लगाए, इसको खींच लेगा और इसको अच्छे से मजबूती से बांध लेगा और इसको जो हमारा बॉटम है इसको लेफ़्ट या राइट में नहीं जाने देगा। इस तरह से आपको देखिए क्रॉस का निशान बन जाएगा। तो लेफ़्ट वाला राइट में लेके जाना है, राइट वाला लेफ़्ट में। ये ट्रिक है दोस्तों, अगर आप सीधे सीधे लगा देंगे तो ये लेफ़्ट राइट में पलट सकता है। तो इस तरह से, और कील आपको देखिए ऐसे तिरछे करके आगे की तरफ करनी है ताकि जैसे तिरछी कील आप मारेंगे तार में खिंचाव होगा और ये बॉटम को अच्छे से टाइट कर लेगा। सबसे पहला स्टेप है बॉटम रेडी करके बॉटम लगाने हैं। इस तरह से जैसे हम लगा रहे हैं। और बॉटम लगाने के बाद दोस्तों जो साइडें लगानी है, जो हाइट कितनी हमारी बीम की है, जैसे मान लीजिए हमारी जो टोटल हाइट 18 इंची है, उसमें से 6 इंची अगर हमारा छत का मार्जिन है तो हमें 12 इंची का साइड लगाना है। 12 इंची साइड लगाएंगे, 6 इंची हमारा छत का रोड़ी डलेगा, वो 18 आ जाएगा। इस तरह से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको दो दो फीट या ढाई ढाई फीट पे जैसे आपकी बॉटम की साइज़ है उस हिसाब से आप इसके अंदर जैक भर देंगे। नीचे जैक आपको अच्छे से भरने हैं। और लेवल इसका जब हमारी पूरी shuttering हो जाएगी तो पूरी shuttering का हमें लेवल भी करना है, क्योंकि अभी तो ये दोस्तों आईडी से हो रहा है तो हो सकता है ये ऊपर नीचे कहीं झील हो, कहीं उठा हो। पूरे जब छत की shuttering बन जाती है उसके बाद हम इसको वाटर लेवल करते हैं। वाटर लेवल का अलग वीडियो मैं पूरा बना दूंगा सेपरेट कि shuttering का वाटर लेवल आपको किस तरह से करना है, shuttering बनने के बाद आपको चेक कैसे करना है, सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी इस चैनल पर। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे दोस्तों और आपकी नॉलेज बढ़ती रहेगी। तो इस तरह से आपको इसमें पूरे बॉटम के अंदर अच्छे से जैक ज़रूर भर देने हैं। जैकों की सपोर्ट में आपको कमी नहीं रखनी है। अगर आपको कहीं लगता है कि कमज़ोर है तो वहाँ आपका ज़रूर लगा देना है जैक। और एक बात और याद रखनी है दोस्तों, जहाँ भी प्लाई का ज्वाइंट है यानी बॉटम का ज्वाइंट है, वहाँ पे आपको जैक ज़रूर लगाना है। अगर आप ज्वाइंट पे ना भी लगा पाए तो ज्वाइंट से आप चार छः इंची दूर ज़रूर लगाएं, क्योंकि जब इस पर रोड़ी आएगी, वाइब्रेटर चलेगा तो ज्वाइंट का खुलने का चांस ज़्यादा होता है। तो आपको ज्वाइंट पे या ज्वाइंट के आसपास जैक ज़रूर भरने हैं, इससे आपकी जो बॉटम है उसकी मजबूती बढ़ जाएगी। तो ये हमने बॉटम लगा लिया है। इसके बाद दोस्तों हम इसकी साइड लगा लेते हैं, जो भी हमारी साइज़ है ये कंप्लीट हमने लगा लिया है। और यहाँ पे आप देखेंगे हमारा यहाँ पे पंद्रह इंची का दोस्तों बीम है, तो नौ इंची तो हमारी दोस्तों दीवारें हो गई है। और उसके बाद हम छः इंची का ऐसे दो लकड़ी तीन तीन इंची की जोड़ के छः इंची की हमने ये और बना ली है और ये हम दीवार की साइड से ही लगा देंगे तो ये पंद्रह इंची हो जाएगा हमारा। नौ इंची हमारी दीवार है, छः इंची हमारा ये हो गया, तो, तो हमारा जो बीम की चौड़ाई है वो हमारी पंद्रह इंची आ जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें साइड पे ही कस्टमाइज़ बना सकते हैं। और नीचे आपको अगर आपका फ्लोर पक्का नहीं है, मिट्टी है, तो आपको जैक के नीचे प्लेटें ज़रूर रखनी है, नहीं तो जैसे रोड़ी डलेगी तो लोड से जैक बैठेगा और आपकी छत भी बैठ सकती है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमारे दो फीट चौड़ा है, तो इसमें हमने डबल जैक का इस्तेमाल किया है। एक लेयर, एक स्टेप पे हमने डबल जैक, फिर बीच में सिंगल, फिर डबल, और जहाँ जहाँ ज्वाइंट है वहाँ पे हमने ज़रूर जैक दिया है। ये डबल जैक देना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि अगर डबल जैक नहीं देंगे और चौड़ा बीम है तो लेफ़्ट राइट में पलट सकता है जब हम इसमें रोड़ी डालेंगे।
वाइब्रेटर लगाएंगे। तो आपको अगर नौ या बारह इंची से ज़्यादा चौड़ा आपका बीम है तो आपको वहाँ डबल जैक ज़रूर लगाने हैं, नहीं तो आप एक सिंगल जैक लगाएं, फिर उसके बाद दूसरी लेयर पे आपको डबल जैक, जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं। इससे आपकी shuttering में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। और वो देखिए जहाँ ज्वाइंट है वहाँ पे हमने आप देख पा रहे हैं डबल डबल जैक ऐसे लगाए हैं और छः छः इंची दूर करके यहाँ पे हमने बिल्कुल ज्वाइंट पे लगाया है। तो ज्वाइंट पे आपको जैक ज़रूर लगाना है। तो इस तरह से हमने ये बॉटम सारे हमारे कंप्लीट कर लिए हैं। उसके बाद हमें इनमें साइडें लगानी है, लेफ़्ट और राइट, जैसे जैसे हमें ज़रूरत है। तो अब हम इसमें साइडें लगाएंगे। साइडें दोस्तों जितनी हमारी मैंने बताया जैसे उस हिसाब से हाइट की बना के ऐसे लगा लेंगे। ये एक बॉक्स बन जाएगा you type का। देखिए ये हमने सारी इसमें साइडें लगा ली हैं। साइडें लगाने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। ये सारी हमने साइडें कंप्लीट कर ली हैं। उसके बाद दोस्तों ये देखिए हमारा बॉटम है, तो जहाँ हमारी दीवार है तो जो हमारा बॉटम का साइज़ आ रहा है दीवार के साथ, तो दीवार जितनी हमारी मोटी है, चौड़ाई है, उतना हम बॉटम की प्लाई कम तैयार करेंगे। तो बॉटम की प्लाई और दीवार बन के जो हमारा बॉटम की चौड़ाई वो तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए हमारा जो है अट्ठारह इंची का है, तो हमने नौ इंची बॉटम बनाया, नौ इंची दीवार है, तो ये अठारह इंची चौड़ाई हमारी कंप्लीट आ गई है। उसके बाद दोस्तों जो हमने साइड लगाई है, साइडों पे इस तरह से किनारे पे आपको डबल कीले लगानी है। ये हमारा जो plate लगेगी उसको होल्ड करने के लिए है, नहीं तो हमारी plate लेफ़्ट राइट में खिसक सकती है। तो इस तरह से आपको डबल कील लगानी है, इन दोनों कीलों के बीच में हमारी जो चैनल है plate की वो फंस जाएगी। उसके बाद दोस्तों हमें करना क्या है, इस तरह से नीचे से जैक में फंसा के चैनल को उठाना है। नीचे दो आदमी जैक को पकड़ कर रखेंगे तब तक वो बंधे ना। और उसके बाद ऊपर वाला जो मिस्त्री है, जो ये हमने जैक लगाया है, इसको तार से उसके साथ बांध देगा। जैसे यहाँ पे ये देखिए जो हमने नीचे जैक लगाना है, इस तरह से हम जैक लगाएंगे और जैक को तारों से बांध देना है, क्योंकि बांधेंगे नहीं तो जैक निकल के गिर सकता, किसी को चोट लग सकती है। इस तरह से जैक को बांध दिया जाता है ताकि ये निकले ना। अब ये जैक बंध गया है, अब इसको हम नीचे से टाइट या लूज़ करेंगे तो ये अप डाउन चल जाएगा। उसके बाद ये देखिए तीन फीट चौड़ी और दो फीट चौड़ी हमारी plate आती है तीन बाई दो की। और इसके अंदर ये दोस्तों लॉक आते हैं, एक इधर की plate एक इधर की plate, दोनों इसकी जो plate के अंदर एंगल लगा होता है वो फंस जाएगी। तो लेफ़्ट राइट या आगे पीछे हमारी plate नहीं फंसती और लॉक हो जाती है। तो हर चैनल पे इस तरह से ये सरिये बेल्ट किए हुए होते हैं ताकि हमारी जो चैनल ये जो हम लगाते हैं plate ये अच्छे से फिक्स हो जाए, लेफ़्ट राइट ना आ जाए। और जैसे हम इसमें ये plate लगा देते हैं, ये चैनल है इसको भी होल्ड करके रख लेती है और ये ना अब ये चैनल हिलने वाली है, ना जैक ना ही plate. और इस तरह से आपको प्लेटें कवर करते हुए जाना है। उसके बाद दोस्तों ये देखिए हम ऐसे पूरी plate कवर कर लेंगे और ये एरिया देखेंगे, ये जो एरिया है ये थोड़ा सा डाउन है, ये shuttering में आप देखेंगे अप डाउन है। तो ये हमारा संकन एरिया है। संकन एरिया दोस्तों जहाँ हमारा बाथरूम किचन होता है फर्स्ट फ्लोर पे, ग्राउंड पे नहीं करना दोस्तों। तो हम ये डाउन देते हैं छः इंची से बारह इंची जो ड्राइंग में हो, ये देखेंगे आप इससे नीचे है। ये हम इसलिए देते हैं ताकि इसके अंदर हम जब अब डब्ल्यू सी लगाएँ, सिंक लगाएँ, वाश बेसिन लगाएँ, पानी की पाइपें इसके अंदर हमारी जो संकन जो डाउन रहेगा उसके अंदर रन कर जाएंगी। और जब हम उसमें पाइप डालने के बाद मसाला डाल के टाइल पत्थर लगाएंगे तो हमारा जो फ्लोर लेवल है वो एक लेवल आ जाए। ये देखिए, ये भी हमारा संकन एरिया है। तो संकन एरिया भी आपको देना जहाँ आपका washroom, powder room, kitchen, pantry हो, पानी का जहाँ हो, वहाँ पे आपको संकन देना है, ताकि आपकी जो फिटिंग वगैरह लग के बाथरूम वगैरह कंप्लीट होकर आपका जो फ्लोर लेवल वो एक लेवल आ जाए। तो इस तरह से देखिए हमारी पूरी shuttering कवर हो गई है। दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको अब बताऊंगा कि हम जो हमने जो shuttering किया है ये ठीक हुआ है या नहीं हुआ ड्राइंग के हिसाब से। तो shuttering हमें कैसे चेक करनी है वो मैं अगला वीडियो इसमें अपलोड कर दूंगा, जिसमें पूरा डिटेल से बताऊंगा कि आपको shuttering चेक करते हुए किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। अभी मैं आपको एक सैंपल दिखा दूं। जैसे ये देखिए हमने कीलें लगाई थी, इसमें हमारी जो प्लेटें फंस गई हैं, इस वजह से हमने कीलें लगाई थी। और ये देखिए जो हमारा जो प्लेट होती है दोस्तों तीन इंच डेढ़ इंची होती है सॉरी, और जो हमारा बीम का जो हाइट होगा जितना भी लटक है, जैसे मान लीजिए बारह इंची है तो हम इस बॉटम से साढ़े दस इंची ये साइड लगाएंगे और डेढ़ इंची हमारी प्लेट होगी तो बारह इंची हो जाएगी। तो इस तरह से आपको साइज़ निकाल के इसको तैयार करना है बॉटम को। डेढ़ इंची आपको प्लेट का मार्जिन ज़रूर लेके चलना है अगर आपकी प्लेट बॉटम के ऊपर रेस्ट कर रही है। तो ये सब चीज़ें देख के आपको shuttering तैयार करनी होती है। और अगला वीडियो मैं डाल दूंगा दोस्तों जल्दी, जिसमें मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से आपको shuttering चेक करनी है कि आपकी ड्राइंग के हिसाब से shuttering बनी या नहीं बनी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। और अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं और आप मुझे बता सकते हैं आपने जब घर बनाया तो किस तरह से आपने shuttering करी, क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ा। अगर आपके पास कोई सजेशन हो तो भी आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं shuttering को चेक करते हुए, तब तक जय हिंद।